हलो एवरिवन आज हम बनाने जा रहे हैं मैजिकल कुकिंग बाई सवीता में चूर्मा जो की हमारे भारत में लगभख हरियाना पंजाब उत्तर परदेश और लगभख हर जगे ही बनाया जाता है आज हम इसे बना रहे हैं इसे बनाने के लिए देखिए हमें इस तरह से गर्म थोड़ी मोटी और करारी रोटिया लेनी होती है तो चलिए शुरू करते हैं मैं रोटी को थोड़ा टुकड़ों में तोड़ लूँगी यह देखिए मैंने सभी रोटियों के इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं अब हम इसको मिक्सर जार में बनाएंगे व जिसमें मैं डाल रही हूं कुछ काजू थोड़े बदाम स्वादा नुसार चीनी आप चाहें तो इसकी जगह पर ब्राउन शक्र भी ले सकते हैं थोड़ा सा इलाची पाउडर आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं और थोड़ा सा मिल्क पाउडर डालने से न दौस्तों एक दम इसका स्वाद किसी मिठाई की तरह हा जाएगा इस मिक्सचर को ग्राइंड कर लेते हैं यह देखिए अब हमने इसका मिक्सचर बना लिया है अब इसमें हम एड करेंगे अपने ये रोटी के टुकडे हमने सभी रोटी के टुकडे इसमें डाल दिये हैं अब साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ देसी घी इसमें घी जो है बहुत ज़रूरी है आप चाहें तो इसे बेगर घी का भी बना सकते हैं लेकिन उसमें फिर बाइंडिंग नहीं हो पाएगी मैंने यहाँ पर देसी काओ का पतंचली घी लिया है अब हम इसे मिक्स कर लेंगे इसे पीस लेंगे अच्छे से महीन पेस्ट चूरमा पेस्ट तयार है बहुत अच्छा महीन यह पीस गयाए अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे अब हम इसके लड्डू बना लेंगे थोड़ा थोड़ा हाथ में लेकर इसको हम ऐसे दबाते जाएंगे एसे इसे करके यह हम सारे पेस्ट के लड्डू बना लेंगे यह देखिए हमारे बहुत स्वादिश्ट ताकतवर चूर्मा लड्डू बनकर त्यार हैं अब हम इनको गार्निश कर देंगे ऐसे काजू और बदाम से मैंने कुछ काजू और बदाम इसमें डालने से पहले बचा लिए थे आप भी अपने घर में बनाएं, खाएं और सब को खिलाएं ये बहुती ताकतवर धक और स्वास्ते वर्धक होते हैं खाने में भी बहुत स्वाद लगते हैं आप मेरी चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें शेयर करें ये आपके ताकतवर चूरमा लटू तयार हैं पूरमा लगते हैं